So hello and welcome guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका कोई भी एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे है और अगर आप उससे अर्निंग नहीं कर पा रहे हैं, जैसे कि अगर एडमोब का एड आपने लगा रखा है और उससे अर्निंग नहीं हो पा रहा है आपका, तो इस वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि ये वीडियो मैं सिर्फ आप ही के लिए बना रहा हूं गाइस। तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं गाइस। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज किया था पर्सनली। तो अगर आपने इंस्टाग्राम को, मेरे चैनल को फॉलो नहीं किया इंस्टाग्राम में, तो आप मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें, आप इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें और वहाँ पे इंपॉर्टेंट मैसेजेस को आप कर सकते हैं गाइस। बस इंपॉर्टेंट करें, फिजूल का आप ना करेंगे। अगर आपको छोटा मोटा अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा और user id भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। आप पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम में। लेकिन इंस्टाग्राम में आप जो इंपॉर्टेंट रहेगा वही मैसेज कीजिएगा गाइस, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे मैसेज आते हैं तो उसके वजह से मैं देख नहीं पाता हूँ, तो इसलिए इंपॉर्टेंट मैसेज ही कीजिएगा ताकि मैं आपको आंसर दे पाऊँ गाइस। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे स्क्रीनशॉट शेयर किया है यहाँ पे कि इन्होंने एक महीना पहले ही एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे पब्लिश किया है और उसमें एडमोब का एड भी लगा रखा है, लेकिन ये अर्निंग नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे आपको ऊपर में दिख रहा होगा गाइस, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका रिक्वेस्ट तो ज़्यादा आ रहा है, एडमोब में एड्स का रिक्वेस्ट आ रहा है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं इंप्रेशन यहाँ पे एक ही शो हो रहा है गाइस। इंप्रेशन एक शो होने का मतलब ये है गाइस कि आपका जो है यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट जो एड्स होते हैं वो शो ही नहीं हो रहा, आपका एप्लीकेशन में ज़्यादा इंप्रेशन दिख ही नहीं रहा। इसका मतलब ये है गाइस कि आपका एप्लीकेशन में यूजर कम है। तो सबसे पहले मैंने कई बार वीडियो में बता रखा हूँ कि आपको जब भी कोई भी एप्लीकेशन को अगर आप प्ले स्टोर में पब्लिश करते हैं, उसे अर्निंग करना चाहते हैं, उस एप्लीकेशन से Admob Se Earning करना चाहते हैं, तो आपका हंड्रेड प्लस अगर से उसमें डाउनलोड्स कंप्लीट हो जाते हैं और रेगुलर यूजर कम से कम अगर दस यहाँ पे रहता है आपका एप्लीकेशन में, एक्टिव यूजर रहता है दस, तो यहाँ पे तभी आपको एडवर्टाइजमेंट आपको जो है एडमोब का एड जो है लगाना है। तो यहाँ पे तभी आप जो है कुछ थोड़ा बहुत अर्निंग कर पाएंगे, अदरवाइज यहाँ पे अर्निंग नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, इन्होंने यहाँ पे शेयर कर रखा है, जो कि आपको देख सकते हैं ऊपर में दिख रहा होगा। इनका इंप्रेशन जो है यहाँ पे कम दिख रहा है और यहाँ पे जो है रिक्वेस्ट ज़्यादा आ रहा है। रिक्वेस्ट करने का मतलब ये है कि यहाँ पे यहाँ पे जो है एप्लीकेशन में ऐड तो शो हो रहा है, मतलब ऐसा रिक्वेस्ट आ रहा है कि शो होगा, लेकिन यहाँ पे इंप्रेशन ना आने की वजह से, मतलब कि यूजर ना आने की वजह से यहाँ पे जो इंप्रेशन नहीं शो हो रहा है। तो आपको सबसे पहले एक्टिव यूजर को बढ़ाना है एप्लीकेशन में, जो भी करना है ऐसा अट्रैक्टिव बनाइए ताकि ऐसा फीचर उसमें ऐड कीजिए ताकि यूजर जो है एक्टिव रहे, तभी जो है आप अर्निंग कर पाएंगे। तभी आप यहाँ पे जो है आपका एडमोब का जो भी आपने एड लगाया है तभी आपका सही से शो करेगा और इंप्रेशन भी आपका बढ़ेगा गाइस। इंप्रेशन अगर आपका यहाँ बढ़ रहा है फिर भी आप अगर अर्निंग नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ पे एप्लीकेशन में यहाँ पे आपका क्या हो रहा है कि आपका एप्लीकेशन में इंप्रेशन शो हो रहा है, लेकिन एक्टिव यूजर जो है आपका एप्लीकेशन में एक्टिव नहीं रह रहा है गाइस। यहाँ पे एक्टिव यूजर अगर आपका एक्टिव है तो यहाँ पे आप अर्निंग कर पाएंगे। तो ऐसा कुछ उसमें फीचर ऐड कीजिए ताकि आपका जो है ऐसा कुछ उसमें कीजिए ताकि आपका जो है एप्लीकेशन में जो यूजर जो है एक्टिव रह पाए और आपका एडमॉब का ऐड भी शो पा, हो पाए और यहाँ पे आपका जो अर्निंग भी हो पाए गाइस। तो यहाँ पे ये ज़रूर कीजिए। अगर आपको एडमॉब से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी अगर क्वेरी चाहिए तो मुझे डिस्क्रिप्शन में सॉरी यहाँ पे कमेंट में आपको क्या करना है कि कमेंट करना है गाइस। यहाँ पे कमेंट करते हुए हैशटैग लगाना है आपको एडमॉब और उसके बाद आपको बताना है कि एडमॉब का ये हमारा प्रॉब्लम है। तो हो सकता है मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा गाइस, तो यहाँ पे आप ज़रूर कमेंट करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं गाइस। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।